आज की इस वीडियो में मैं आपको batane wala hu instagram का page kaise banaye। दोस्तों अगर आप भी अपना instagram अकाउंट को जो है पेज में चेंज करना चाहते हैं या फिर एक नया instagram का page बनाना चाहते हैं, और दोस्तों अगर आपको पता नहीं है instagram का page kaise बनाया जाता है, तो फिर इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज की इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाने वाला हूँ कैसे आप भी instagram पर एक नया पेज बना सकते हैं। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों instagram par page बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान है, बस आपको वीडियो को ध्यान से लास्ट तक पूरा देखना है। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फ्रेंड instagram par page बनाना जो है काफ़ी ज़्यादा आसान है। सबसे पहले तो आपको करना क्या है, यहाँ पे instagram ऐप को ओपन कर लेना है। और दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब फ्रेंड यहाँ पे जैसे आप instagram को ओपन कर देते हैं, सिंपली आपको यहाँ पे लास्ट में प्रोफाइल वाला आइकन पर क्लिक करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो है यहाँ पे एक जो है अकाउंट है और यहाँ पे ये काफ़ी सिंपल सा अकाउंट है। मुझे जो है इसको पेज में चेंज करना है, कन्वर्ट करना है। सो यहाँ पे पेज बनाने के लिए सिंपली ऊपर के साइड में आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पे आने के बाद आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप सेटिंग पे आ जाते हैं, आपको काफ़ी सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे सिंपली आपको अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर यहाँ पे अकाउंट वाले ऑप्शन पे आने के बाद सबसे नीचे आपको जाना है और यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाता है। पहला ऑप्शन है स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट और दोस्तों यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है एड न्यू प्रोफेशनल अकाउंट। अब दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, instagram का जो पेज होता है ना, वो एक प्रोफेशनल अकाउंट होता है। तो यहाँ पे दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन ये है कि आप अपना जो है अकाउंट को डायरेक्ट पेज में चेंज कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है, अगर आप चाहते हैं आपका अकाउंट भी रहे और पेज भी रहे, तो फिर यहाँ पे एड न्यू प्रोफेशनल अकाउंट पर क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पे चलिए हम इसी अकाउंट को अपना पेज में जो है कन्वर्ट कर लेते हैं। अगर आपको नया बनाना है तो यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। प्रोसेस सेम है, सिंपली हम जो है यहाँ पे स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आने के बाद सिंपली आपको जो है कंटिन्यू वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे आ जाते हैं, आपको जो है फिर से कंटिन्यू वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है, फिर से कंटिन्यू पे क्लिक करना है, फिर से कंटिन्यू पे क्लिक करना है। और यहाँ पे आने के बाद आपसे पूछा जाएगा आप जो है किस कैटेगरी का पेज बनाना चाहते हैं। हम दोस्तों यहाँ पे एक वीडियो क्रिएटर है, तो यहाँ पे सिंपली हम जो है सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ पे डिजिटल क्रिएटर। अगर आपको बिजनेस पेज बनाना है या फिर किसी और टाइप का पेज बनाना है तो यहाँ पे जो है आप अपना जो है कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पे पर्सनल ब्लॉग पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। और यहाँ पे एक और ऑप्शन होता है डिस्प्ले ऑन प्रोफाइल। अगर आप इसको ऑन कर देते हैं ना, तो दोस्तों आपके प्रोफाइल में भी शो करेगा आपका किस प्रकार का जो है पेज है, क्या कैटेगरी है। तो फिलहाल हम इसको बंद रहने देते हैं और यहाँ पे हम डन वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों जैसे आप यहाँ पे जो है डन वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं, कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे भी दो ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। पहला ऑप्शन है क्रिएटर का और दूसरा ऑप्शन है यहाँ पे बिजनेस का। अगर आप क्रिएटर है यानी कि आप वीडियो बनाते हैं या फिर किसी भी प्रकार का अगर आप क्रिएटर है तो यहाँ पे क्रिएटर पर सिलेक्ट कर दीजिए। अगर आपको कोई बिजनेस है और आप बिजनेस रिलेटेड पेज बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे बिजनेस पर क्लिक कर सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पे क्रिएटर पर रहने देंगे और दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है।
दोस्तों जैसे आप यहाँ पे आ जाते हैं, आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा प्रमोशन ईमेल का। यहाँ पे जो है आप इसको ऑन कर दीजिएगा तो दोस्तों आपका जो है instagram प्रोफाइल में ईमेल आईडी भी शो करेगा। मुझे अपने instagram पे जो है ईमेल आईडी नहीं देना तो मैंने इसको ऑफ कर दिया। हम यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे जैसे आप आ जाते हैं सिंपली आपको फिर से जो है नोट नाउ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आने के बाद कुछ इस प्रकार से आपको जो है थ्री स्टेप कंप्लीट करना होता है। पहला ऑप्शन ये होता है कंप्लीट योर प्रोफाइल, यहाँ पे आपको क्लिक करना होता है। और यहाँ पे जो है आप अपना नाम जो है यूज़र नेम, बायो और एड लिंक पर क्लिक करके कोई भी अपना वेबसाइट का लिंक डाल सकते हैं। इसको कंप्लीट कर लीजिए ऊपर वाले बटन पर क्लिक करके। पहला ऑप्शन आपका जो है सेलेक्ट हो गया। दूसरा ऑप्शन ये है गेट इंस्पायर, इस पर आपको क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद किसी भी एक पेज को जो है फॉलो कर लेना है और यहाँ पे आपको डन वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। मैंने पहले से कंप्लीट करके रखा है, इस वजह से ये हमारा हो गया। तीसरा ऑप्शन है ग्रो योर ऑडियंस, यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। और दोस्तों कहीं पे भी इन्वाइट वाला बटन पर क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ पर से जो है आपको कुछ नहीं करना है, बैक आ जाना है और यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है। दोस्तों ये भी आपका कंप्लीट हो जाएगा। इसी प्रकार से आपका जो है तीनों ऑप्शन यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। और दोस्तों मेरा जो है पहले से कंप्लीट है, इसलिए यहाँ पे जो है टिक लगा हुआ है। अब यहाँ पे दो ऑप्शन और है, इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, क्रिएट पोस्ट पर क्लिक करना है, कोई भी एक इमेज ले लीजिए और यहाँ पे जो है एक पोस्ट आप कर दीजिए कुछ भी, और यहाँ पे जो है आपको जो है इसको पोस्ट कर देना है। ये स्टेप भी आपका कंप्लीट हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे फाइनली आप देख सकते हैं आपका जो है instagram page यहाँ पे बन के रेडी हो जाएगा। फिलहाल आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा प्रोफेशनल डैशबोर्ड का भी ऑप्शन आ गया और यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं फाइनली हमारा जो है यहाँ पे instagram का page बन के रेडी हो गया। कुछ इस प्रकार से आप instagram का page बना सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।